जिसमें आपका स्ट्रांग हो स्किल, वो आप करना चालू करिए। लोग क्या कहते हैं उससे कोई लेना देना नहीं है। आप अगर सक्सेस करेंगे तो आपके पीछे लोग आएँगे। जब मैं मशरूम कर रहा था तो मुझे अगल बगल वाले लोग क्रिटिसाइज़ करते थे, अरे यार Engineer Engineer है, क्या कर रहा है, गोबर माटी कर रहा है, कभी कंपोस्ट में हाथ लगाता है तो कभी कुछ करता है। लेकिन जब सीखना है तो खुद ब खुद सीखना है। ये वाले फॉर्म का सर मुझे सेटअप करने में इसमें सोलह लाख रुपए लगे हैं और कंपनी के नॉर्म्स के हिसाब से चलेंगे तो वो लोग सत्ताईस से अट्ठाईस लाख रुपए बताते हैं, लेकिन मेरे पास उतना कैश था नहीं। मान के चलिए कि मैं भगवान के दया से और परिवार के ये से आशीर्वाद से अभी मैं 20 से 25 लोगों को यहाँ रोज़गार दे देता हूँ।
तो आप महीने का आप कितना कमा रहे हैं इससे?
महीने का मैं अगर देखूँ सारी चीज़ें, बिल वगैरह सारी चीज़ें, लेबर कॉस्ट वगैरह हटा के, तो मैं ऑलमोस्ट मान के चलिए कि एक सवा लाख से ऊपर हर साल हर महीने अर्न करता हूँ। जैसे ये कंपोस्ट है, इसको मैं वर्मी कंपोस्ट में कन्वर्ट करा के इसको भी सेल आउट करता हूँ, ये पाँच रुपये के जी के हिसाब से चला जाता है। तो इससे मैं तीन महीने पे कम से कम दो लाख रुपए इससे बना लेता हूँ।
नमस्कार, मेरा नाम सत्यम पटेल और आप अभी Live Cities देख रहे देखिए, इस समय मौजूद हैं Rohtas जिला के तिलौथू प्रखंड के एक छोटे से गांव रमडिहरा में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप लोग सोच रहे होंगे हम अभी किस जगह पर खड़े हैं, तो पीछे आप देख कर अंदाजा लगा रहे होंगे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो कि मशरूम दिख रहा होगा। और हम इस छोटे से गांव में इसलिए आए हूँ क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर मशरूम की खेती की गई है और मशरूम किस प्रकार से खेती की जाती है, मशरूम किस प्रकार से पैदा होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम आए हुए इसको जानने के लिए। साथ ही साथ आपको बता दें कि जिनके द्वारा इसकी खेती की गई है वो एक समय में मल्टीनेशनल कंपनी में एक Engineer के रूप में कार्यरत है और उसके बाद वो अपने गांव आते हैं। गांव आने के साथ ही उनके द्वारा खुद का स्टार्टअप शुरू किया जाता है और मशरूम की खेती करना शुरू करते हैं। और साथ ही साथ मशरूम की खेती करके वो महीने के लाखों रुपए तो कमा ही रहे हैं, इसके साथ साथ कई लोगों को रोजगार भी दे रहे हैं। जहां एक तरफ देश में अगर बात करें तो चारों तरफ जो युवा हैं सरकारी नौकरी के पीछे जा रहे हैं, रोजगार के पीछे जा रहे हैं, लेकिन ऐसे में कुछ ऐसे भी युवा हैं जो कि एक अलग जगह पर, एक अच्छे जगह पर होते हुए भी अपने घर आते हैं और घर आने के साथ अपना खुद का स्टार्टअप शुरू करते हैं और उससे कई लोगों को रोजगार देते हैं और खुद पैसे भी कमा रहे हैं। और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से लेयर बाई लेयर करके सिस्टमेटिक तरीके से जो है मशरूम की जो है खेती की गई है। तो नरेंद्र जी, हमको आप ये बताइए कि कब आपके मन में विचार ऐसा आया कि आपको अपने घर जाकर, अपने गाँव में जाकर इसकी खेती करनी चाहिए मशरूम की?
सबसे पहले आप लोग के दर्शकों को प्रणाम। देखिए, एक्चुअली मैं एमएनसी में प्लेस था, गैसिकिया एंड डेवरियंट एक कंपनी है जो करेंसी सॉर्टिंग मशीन्स बनाती है, उस पर मैं सीनियर Engineer था। बट खुदा न खास्ते 2018 में, मार्च 2018 में हमारे फादर की डेथ हो जाती है हार्ट अटैक से। और फिर हमारी मदर थी और यहाँ पे हमारा कंबाइंड फैमिली है। तो फिर मुझे विचार आया कि अब अपने घर की तरफ मूव करना चाहिए।
और अच्छा खासा मेरा वहाँ पे पैकेज भी था, बट एक घर का सुकून नहीं था। तो फिर मैं सोचा कि ऑलमोस्ट वहाँ पे मुझे कार्य करते हुए दस साल हो गए थे, भोपाल एमपी में मैं पोस्टेड था। तो फिर मैं वहाँ से लौटा तो हुआ कि मुझे क्या करना है बेसिकली। तो फिर मैं बहुत सारा चीज़ ट्राई किया, उस बीच में मुझे आइडिया आया कि मशरूम की खेती करते हैं। तो शुरू में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ आई, जैसे अपन ने मेरा पुश्तैनी जो घर है उसमें छोटे छोटे कमरे थे, तो मैंने सोचा उसको यूज़ करूँ। और उसमें जब यूज़ करने चला तो मैंने छोटा छोटा एसी लिया, तो उसमें भी मशरूम्स आए लेकिन उस तरह के नहीं आए। तो फिर मुझे लगा कि अब क्या करें, हाँ, तो फिर ये था कि मेरे घर वाले मुझे मोटिवेट करते रहते थे कि नहीं करो यार, कुछ ना कुछ करो आएगा, क्योंकि जब उगा लिए हो इतना तो आना चाहिए। तो फिर मैं डिसाइड किया कि चलो फाइनली अब बड़े कमरे में करते हैं, क्योंकि छोटे कमरे में करने का आ, कुछ ड्रॉबैक आ रहा था, जैसे एयर फ्लो वगैरह है। तो फिर मैं बड़ा कमरा, जैसे आप देख रहे हैं, बहुत लोग बोलते हैं कि पफ पैनल्स में कीजिए, पफ पैनल में करेंगे नहीं तो नुकसान होगा, बट आप देख सकते हैं सारी तरफ कंक्रीट की और ब्रिक की कंस्ट्रक्शन है, इसमें कोई टेम्परेचर लॉस नहीं होता है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा मशरूम्स आया हुआ है। तो फिर आ, मैंने जब फर्स्ट टाइम करा तो मुझे अच्छा प्रॉफिट्स हुआ। तो फिर मैं घर वालों को बताया तो घर वालों ने बोला कि नहीं ठीक है यार फिर करो। उसको
अच्छा इसको सेटअप करने में कितना खर्च लगा था?
आ, ये वाले फॉर्म का सर मुझे सेटअप करने में आ, इसमें सोलह लाख रुपए लगे हैं, और कंपनी के नॉर्म्स के हिसाब से चलेंगे तो वो लोग सत्ताईस से अट्ठाईस लाख रुपए बताते हैं, लेकिन मेरे पास उतना कैश था नहीं और मैं एक्चुअली किसी से सब्सिडी नहीं लिया हूँ, क्योंकि सब्सिडी लेने में भी बहुत कठिनाई आती है यहाँ पे। सबसे बड़ा चीज़ है कि यहाँ पे बहुत कठिनाई आती है सब्सिडी लेने में। तो फिर मुझे लगा कि मैंने सोचा कि आखिर क्या क्या इन्वायरमेंट मुझे देना है। जो दो साल मैंने दिया था छोटे एसी में करने पे, उसमें मैंने ये सीखा कि इसको इन्वायरमेंट क्या क्या चाहिए। तो इसको इन्वायरमेंट ये चाहिए कि इसका टेम्परेचर जो है सत्ताईस से लेकर चौदह डिग्री तक हमको वैरी करना है, ये फर्स्ट थिंग है। दूसरा, इसमें कंपोस्ट कितना गुणवत्ता वाला होना चाहिए, जितना अच्छा गुणवत्ता का कंपोस्ट होगा उतना अच्छा मशरूम्स आएगा। तीसरा, मैं सी ओ टू मेंटेन नहीं कर पा रहा था क्योंकि मेरे पास इंस्ट्रूमेंट नहीं थे, तो मैंने फिर सी ओ टू इंस्ट्रूमेंट परचेज किया, तो उससे मेरा सी ओ टू मेंटेन होने लगा। तो अब जाके इतना अच्छा है कि मान के चलिए कि मैं भगवान के दया से और परिवार के ये से आशीर्वाद से अभी मैं 20 से 25 लोगों को यहाँ रोज़गार दे देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं लॉन्ग मेथड से कंपोस्ट बनवाता हूँ जिसमें कि 10 से 12 लोग वहाँ ये करते हैं, काम करते हैं। ये हमारा ग्रोइंग यूनिट है, कंपोस्ट यूनिट अलग है और स्पॉन मैं बाहर से ले आता हूँ।
अच्छा अभी आप बताएँ कि बीस से पच्चीस लोगों को रोज़गार दे देते हैं और एक तरफ हम अपने ही देश की बात करें, अपने स्टेट की बात करें तो युवा हैं, सरकारी नौकरी के पीछे जा रहे हैं, तो उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
जी जी। देखिए, सरकारी नौकरी का एक क्रेज़ है बिहार में, बट ऐसा नहीं है कि आप सरकारी नौकरी को छोड़ के नहीं कमा सकते हैं। देखिए, बहुत दिनों तक आप सरकारी नौकरी के चक्कर में नहीं पड़िए, क्योंकि क्या होता है कि यहाँ अपने खासकर बिहार के लोगों में ये है कि जब तक कंप्लीट उम्र नहीं ख़त्म हो जाए तब तक वो लोग तैयारी करते रहते हैं। उसके बाद उनके पास बहुत ही शॉर्ट स्पैम बचता है कि वो अपना तरक्की कर पाएँ। उसके चक्कर में आपने देखा होगा कि बहुत लोग आत्महत्या कर लेते हैं। तो मैं उनको यही कहूँगा कि अपना आ, कम से कम तीन से चार साल दीजिए, उसके बाद अगर आपको लगे कि हम कर सकते हैं तो करिए, नहीं कर सकते हैं तो आप फिर अपने बिजनेस जो भी आपके माइंड में हो, जिसमें आपका स्ट्रांग हो स्किल, वो आप करना चालू करिए। लोग क्या कहते हैं उससे कोई लेना देना नहीं है। आप अगर सक्सेस करेंगे तो आपके पीछे लोग आएंगे। जब मैं मशरूम कर रहा था तो मुझे अगल बगल वाले लोग क्रिटिसाइज़ करते थे, अरे यार Engineer Engineer है, क्या कर रहा है, गोबर माटी कर रहा है, कभी कंपोस्ट में हाथ लगाता है तो कभी कुछ करता है। लेकिन जब सीखना है तो खुद ब खुद सीखना है। मैं आज ये बड़ा फॉर्म हो गया, मैं छोटा फॉर्म जब चला रहा था तो उसमें मैं अपने हाथ से कंपोस्ट बनाता था, हाथ से तुड़ाई करता था, क्योंकि मुझे सीखना था। और आज के दिन देखिए सभी आप देख ही पा रहे होंगे सब लोग कि किस तरह से चल रहा है फॉर्म।
अच्छा, जाते जाते आपसे अंतिम सवाल रहेगा और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल रहेगा, चूँकि आप मशरूम की बात कर रहे हैं तो सभी लोगों के मन में, हमारे खास करके दर्शकों के मन में एक सवाल आ रहा होगा, प्रश्न उठ रहा होगा कि आखिर ये मशरूम की खेती तो कर रहे हैं आप, लेकिन मशरूम की खेती से आप महीने का कितना कमा लेते हैं?
जी जी। जी।
क्योंकि सबसे ज़्यादा चर्चा तो सबको यही है कि आप कर तो रहे हैं लेकिन कमा कितना रहे हैं।
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मशरूम की खेती थोड़ी लागत वाली खेती है, लेकिन अगर प्रॉपर नॉलेज रहे तो आप करें तो उसमें प्रॉफिट्स आता है। देखिए, लागत तो है इसमें, लेकिन लागत के साथ साथ प्रॉफिट भी है। इसमें आपको सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट मार्जिन है आपका।
तो आप महीने का आप कितना कमा रहे हैं इससे?
अ, महीने का मैं अ, अगर देखूं सारी चीज़ें, बिल वगैरह सारी चीज़ें, लेबर कॉस्ट वगैरह हटा के, तो मैं ऑलमोस्ट मान के चलिए कि एक सवा लाख से ऊपर हर साल हर महीने अर्न करता हूँ।
मतलब महीने का आप मतलब लाख रुपए कमा रहे हैं।
हाँ हाँ, अगर उसमें केवल मशरूम से, इसका बाई प्रोडक्ट्स भी है, जैसे ये कंपोस्ट है, इसको मैं वर्मी कंपोस्ट में कन्वर्ट करा के इसको भी सेल आउट करता हूँ, ये पाँच रुपये के जी के हिसाब से चला जाता है। तो इससे मैं तीन महीने पे कम से कम दो लाख रुपए इससे बना लेता हूँ।
मतलब तीन महीने पर इसके कंपोस्ट से भी आप दो लाख रुपए बना लेते हैं और साथ ही साथ मशरूम से एक सवा लाख रुपए। मैंने देखा जाए तो कहीं ना कहीं अभी यहाँ पर आप सुन रहे थे इस पूरे मशरूम के जो खेती की है इसके ऑनर से डायरेक्ट वो बता रहे थे कि क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए। जैसे उन्होंने स्पष्ट तौर पर बताया कि जो टेम्परेचर होनी चाहिए वो काफ़ी कम होना चाहिए और जैसे कि सभी चीज़ों के बारे में इन्होंने स्पष्ट तौर पर बताया। इस खबर पर लगातार हम बने हुए हैं ऐसी खबरों के लिए वन लाइफ वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।